नमस्कार मेरे प्यारे भाई और बहनों, मैं सुनील कुमार महला 19 अक्टूबर 2022 शहीद स्मारक पर जयपुर में आमरण अनशन करने जा रहा हूं। जैसा कि सबको मालूम है इस बात का कि तृतीय श्रेणी शिक्षकों की ट्रांसफ़र गहलोत सरकार ने अपने 14 साल के कार्यकाल में कभी भी नहीं किए हैं। इसलिए अब हमें मजबूरन होकर बहुत ही बड़े महा आंदोलन की तैयारी करनी पड़ी और इसमें हम लोगों ने ये फैसला लिया कि मैं वहाँ जयपुर में आमरण अनशन पर बैठूँगा जब तक ये सरकार तृतीय श्रेणी शिक्षकों की ट्रांसफ़र नहीं खोल देती, तब तक मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि मैं अपना अनशन नहीं तोड़ूंगा, अन्न और जल ग्रहण नहीं करूँगा। मैं मेरे प्यारे भाई और बहनों से ये अपील कर रहा हूँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, मेरी शिक्षक बहनें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ जयपुर शहीद स्मारक पर 19 अक्टूबर को पहुँचें और अपने इस कार्यक्रम को, अपने इस महा आंदोलन को सफल बनाने में सहयोग करें। मेरा आप लोगों से ये वादा है, सभी बहनों से मेरा वादा है, उनकी राखी की कसम है मुझे, जब तक ट्रांसफ़र नहीं खोल देगी ये सरकार तब तक मैं वहाँ से नहीं हिलूँगा। मैं वादा करता हूँ आपसे कि दीपावली पर सब बहनों को और सब भाइयों को ट्रांसफ़र का तोहफा दिलवाकर ही घर भेजा जाएगा जयपुर से, नहीं तो हम वहाँ जयपुर में ही काली दीपावली मनाएंगे और इस सरकार के खिलाफ हम तब तक अपने आंदोलन को जारी रखेंगे जब तक अपना ट्रांसफ़र ये सरकार नहीं खोल देती। मैं सरकार से ये निवेदन करना चाहूँगा कि वो तृतीय श्रेणी शिक्षकों के पूरी तरह से ट्रांसफ़र ओपन करे, किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए, चाहे वो प्रबोधक हों और चाहे किसी भी श्रेणी के, तृतीय श्रेणी के शिक्षक हमारे भाई बहन हों, वो सभी ट्रांसफ़र के योग्य होने चाहिए। मैं सरकार से ये भी निवेदन करना चाहूँगा कि मेरी बहनों को ट्रांसफ़र में प्राथमिकता दी जाए, उनके ट्रांसफ़र में प्रोबेशन पीरियड के जैसी कोई भी प्रतिबंध की बात नहीं की जाए, क्योंकि वसुंधरा राज्य की सरकार में 2008 में प्रोबेशन में भी महिलाओं के ट्रांसफ़र किए गए थे। इसलिए मैं गहलोत सरकार से ये हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा, हमारा आंदोलन एक आध्यात्मिक आंदोलन होगा जिसमें अहिंसात्मक तरीके से हम सब वहां बैठेंगे और सरकार के आदेशों का या उनके निर्देशों का पूरी तरह से पालन करेंगे। हम किसी प्रकार के हिंसा में भी विश्वास नहीं करते हैं। हम इस आंदोलन को एक आध्यात्मिक रूप देते हुए विजय श्री को प्राप्त करेंगे।